स्वाध्याय टीवी डॉक्टर बाबा साहिब आमबेड़कर ओपन युनिवर्सिटे मित्रो नमस्कार डॉक्टर बाबा साहिब आमबेड़कर ओपन युनिवर्सिटी ना जियोतिर मैं परिशर्मा आवेला चैत्यन्य स्टूडियो माथी मुँ योगेंद्र पारे खाप सवनू स्वागत करूँ छू मित्रो आजनो आपनो विश्यीचे वार्ताकार हिमानुशी शैलत गुजराती सहित्यना गध्यना स्वरूपो मां तुंकी वार्ता इटले के नवलिकानुँ अनोखुस थान चै गध्यना एक विश्यीष्ट सहित्य स्वरूप तरीके ठुंकी वार्ता नवलिका एक जुदी शिस्त मागी लेचे आप सव जानोचो तेम गुजराती मां तुंकी वार्ता एम कहिये ची ये तियारे ये अंगरीजी शौट स्टोरी नो सीधो अनुवाच चै अने एरीते स्पष्ट थाये चे के गुजराती मां तुंकी वार्ता पास्चात्य सहित्यनों प्रभावनु परिणाम चै स्वरूप शिस्तनी सभांता थी गुजराती मां टुकी वार्ता लख्वानी शरुवा थे होय तो आपनने उगणी सोनी सालमा आज थी बरोबर एक सो पंदर वर्स पहला शांतिदास नामनी वार्ता मले उगनिसो अडार मां प्रगट्थेली मल्यानिलनी गोवालनी स्वरूप शिस्त स्वरूप चुस्ती निद्रुष्टिये पहली गणा येली वार्ता थे गुजराती टुकी वार्ता ना उदभवनी आक्षणोंने संभारती वकत आपडे प्रारंबना बे दिग्ज वार्ताकारोंने संभारवा पडे इद्धुम के तुओ निद्विरे गांधी युगना बे समर्थ कवियो एवा उमाशंकर जोशी यने संद्रम पण वार्ताकार रता आपनों आजनों उपक्रम गुजराती टुकी वार्ता ना इतियास ने थपासवानों न थे आपने आजे वाद करिशु वार्ताकार इमान शीलत्रम तो मित रो स्च गुजराती टुकी वार्ताना शताप्दी वर्स नी बहुँ नजिक चीया आपने लगबग अवे बे वर्स बाकी छे एग्युजराती टुकी वार्ता सो वर्स पुरा करशे 2017 मा गोवालनी नी शतापदीनू वर्ष अशे कहो के टूकी वारता नू शतापदी वर्ष अशे हाँ शतापदी ओ किटली गुजब वी ये जुदो प्रष्ट थाए पणाम लगबग 100 वर्ष नी थवा आवेली टूकी वारता ना अनेक महत्वना पड़ावो मा दुमकेतू द्विरेप उमासंकर जोशी सुंद्रम जैन खत्री जैनती दलाल पन्नालाल पटेल पेटलीकर सुरेज जोशी मदूराय किशोर जादेव रादेशाम शर्मा एम आउता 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 आपने चुनिलाल मडिया अनेक नामों पचितो आधुनिक समय ना मड है वार्ताकारोना एम आपने उगणी सो सत्याशी मां इमांशी चिलत पासे पहुंचिया छे हिमांशी बेननो जन्मों ऊगणी सो सुर्ता आलिस मां था जा आठमी जैन्यारी उगणी सो सुरतालिस मूले तो अंगरेजिना प्रादया पक्क्क पचास वर्ष नी उम्मरे वहला निवरुत्त थया सूरत नी प्रतिष्ठीत MTB कॉलेज मां अंग्री जी ना व्याक्या था अभ्यासु अंग्री जी साहित्यना अने साथो साथ गुजराती साहित्यना पण निश्बत पूर्वक पोताना क्षित्रमा काम करना ना मानसों मा वर्तमान मा थोड़ाक नामो जो मुकवाना थाए तो इमान्शी बेहननू नाम पेली हरोड मा आवे प्रतम पंक्तिना सर्जक सम्विदिन शिल सर्जक निश्बत पूर्वक पोताना शब्दने जाहिरमा मुकनारा लखनारा साचा आर्थमा प्रतिबध्य सर्जक उगणी सो सत्तावन मा गुरुप्रवेश प्रगड थयो सुरेश जोशी नो वारता संग्रह अन्य गुजरादी टूकी वारता ये करवट बदली सुरेश जोशी ये किंचित नामनी प्रस्तावना लखी अन्य नवी नवली का नवी टूकी वारता कहो के आधुनिक वारता नू एक जुदु व्याकरण है मिनाये पो वारता विभावना आपी घटना लोपनी बात सुरेश जोशी लाएवया तो बक्षी ये कहूं के हूं तो घटना वगर लखी ना शकूं वारता में घटना तो जुई है प्रतीक कल्पन स्वपन वास्तव अड्रिम रियालिटी तमाम आधूनिक साहित्यना प्रमुख कई शकाई एवा लक्षणों थी वाया सुरेश जोशी गुजराती टुकी वारता प्रभावित्त है प्रयोग वज्या गुरू प्रवेश्णी गणे बदी वारता हो परंपरागत वारता हाती परंतु ये पची बीजी दोडिक अपीच न तत्र सुरियो भाती सुधी आवता सुरेश जोशी ना विस्तरता प्रयोक्षिल अभिगम ना प्रभाव मां तेमना समकाली नो आएव किशोर जादवनू प्रयोक्षिल वलन बदा थी तेमने जुदा पाड़े तेवू हतु परावास्तव शैली नो विनी योग करयो किशोर जादवे स्वपन दर्शियो रेचे तरकना चिप्या थी वारताने पकड़ी न शकाई के कथा वस्तूने पकड़ी न शकाई एवी व वारता हो द्वारा एक जुदीज स्वपन स्रेणियो रची किशोर जादवे एपसेड नो तीवर बोध वारतामा पन प्रेक्ट्य नाटक बाद आग समय गाळो एवो तो सात्मों ने आठमों दाएको गुजराती साहित्यमा न खास करीने कथा साहित्यमा जेम ब्रुहद्द नवल कथा है त्रोन के चार भागिनी नवल कथा है लगू नवलनू स्वरूप सिद्ध कर्यूप सो पेज नी एक सो वीस पाना नी लगू नवल नवल कथा नी बदले लगू नवलनो अविश्कार थयो वारतामा प्रयोक्षिल्था वधी आप जानू परिणाम है आपने घणी लिलिया स्वरूपे प्रगटती सर्जन लिला जे ने जुदो वैभाव प्राप्त थयो एम सिक्कानी बीजी बाजु तपासिये तो परंपरागत वारता थी टिवायलो गुजिराती वाचक वारता विमुक्त थयो यह वारता थी जाने दूर भाग्यो एक साधारन वाचक शाधारन भावक अधिक्रुद भावक अने साधारन भावक वच्चे नी भेद्रेखा बोस्पष्ट बनी गई एकले वारता नती समझाती एवो केनारो एक एवो वर्ग वारता थी दूर थवालेग्यों आ बदू ठरावो करीने नक्की नथी थतु परन्तु समय नी सर्जत हो आई जया इकले आधूनिको ना अग्रणी एवा सुरेश जोशी जम्न जन्म उग्णेसो एक्वीस माने आवसान उग्णेसो च्याशी मान तो आधूनिक साहित यनो ने आधूनिक वारता नो बनने नो यूग जाने छ्याशी मा आत्मी गयो ने बराबर आपडे सत्या सिमा जूदीरी ते प्रगटता वारता विष्वने पामी है ची आपने समय दूदी दुनिया कुले चे गुजराती वारता नी बेह री ते आधुनिक्तानो अग्रदूत सुरेश जोशी तेमनू अउसान थयो, समाच जीवनमा पन व्यापक परिवर्त नो आवता जायेचे, अने हिमान्शी बेननो प्रथम वारता संगर उगनिस्टो सत्यासिमा आवेचे, आ वारता संगरनू नाम चे अंत्राल, अंत्रालाईवो सत् सत्यासिमा, एज सत्यासिनू वर्ष आधुनिक्स वारताने आधुनिक्स समय थी, गुजराची टुकी वारताने जुदू पाड़तू वर्ष बनी रहेचे, एम कहियात अतिशयोक्ती नाथी, उगनिस्टो सत्यासिमा अंत्राल प्रगेट थाईचे, अने आवकार पामेचे दलित वारताओने व्याथाओने वाचा आप्तु साहित्या, ब्यस्वरूप मा ते समय वदारे प्रगेट थाईचे, कवितामा अने पचि वारतामा, पचित दलित विश्यवस्तुनी नवल कथाओ पन आपने तेया मले चे, तो हिमान्शी बेन अनु आधुनिक समय ना बहुं मोटा वारताकार तरीके प्रस्तापित्थाईचे, येनो प्राहरंब आपने कहुतेम अंत्राल थितायो, अंत्राल येमनो सरस्मजानो वारता संग्रेशे, तो हिमान्शी बेने ये पच्चि सतत वारताक्षित्र प्रदान चालू राइखो, अने येमनी पास्ते थि आपने मले अंत्राल ये उगनिसो सत्याशी मा जे मा उगनिस्वारता हो चे, पांच वरस पची अंधारी गलीमा सफेट्टब का उगनिसो बाणु मा जे मा तेविस्वारता हो चे, ये लोको बिजा पांच वरस पची उगनिसो सत्याशी मा जे मा एक्विस्वारता हो चे, बिजा पांच वरस पची 2002 मा सांजनो समय जे मा उगनिस्वारता हो चे, एज 2002 मा पांच वरता हो लईने पंच वाई का नामनो संगरा आपेचे, बिजा पची 2004 मा खांडणिया मा माथू संगर लईने आवेचे, इमान सिबेन और उगनिस्वारता हो आपेचे, पांच वरस पची गर्भगाथा साथ वरता हो लईने आवेचे, 2011 मा घटना पची नामना संगर मा चवद वारता हो लेना आवेचे, तो में आपने जणायवाद ते आठ वारता संगरवो मा बधिमडीने एमनी 170 विस वारता हो चा, मुँआ महिती आपने सामे जे शेर करी रहे योचू, आपने जे आपी रहे योचू महिती, एमा ए छे वारता विशेश इमांशी शेलत आपुस्तक, आपुस्तकनों संपाधन करिए आपना जानीता विवेचक, बेन स्री शरीफा बेन विजलेवाडा है, तेमने इमांशी बेननी समग्र वारता शुरुष्टियो नो अभियास करी ने गणी उत्तम वारता हो आपने संपाधन मा समाविश्ट करी जे, तेमना आट संग्र हो शिवाई, जो गरंथस्त स्वरुपय तेमनी वारता हो जोवी होए, तो आपने बे इवा संपाधनों पन मिल्याँ चे, यह मन वेख चे हिमांशी शेलत नी वारता स्रुष्टियों, जया पहला प्रकेट थेलु, पहलु आद तेमनी वारता हो विशे संपाधन, जेना संपाधक चे, जानिता वारताकार, वेवेचक, नवलकताकार, कवी, मनिलाल हो पटल, तो मनिलाल हो पटल, यह संपाधन करिया बाद, इमांशी बेनन्नु आ संपाधन मिल्यू आपनने वारता विशे इमांशी शेलत, अने तेमा यह मने जनाएवू चे, आ वार्ताओ आंट संग्रमा अने एपची अग्रन्थस्त वीजिछ वार्ताओ एम आप उस्तक तयार थयू त्यां सुदिमा एमने लखेली 130 वार्ताओ विश्यनी भीगतो आपणने प्राप्त थाएजा अग्रनी विवेचेक बेन इवा सरिफा बेन करेलू संपादन अग्रनी वार्ता करेवा मनिला लह पठेलनू संपादन बे-बे अग्र हरोळुना अभियासुए द्वारा संपादनों थाए इस सुच्वे छे कि इमान्सिबेन वार्ताकार तरीके गुजराती साहित्यमा खेट इमांची बेननी एक वार्ताकार तरिखी नी प्रमुक ख्लाक्षणिक तक ही गणी छकाएं। इमांची बेनने गुजराती वार्ता सहित्य नी परंपरा और प्रयोग बनने नी सम्रुद्धी नो परिचेएं। तेमनी पूर्वे प्रगड थई गयेला वार्ताकरोनी विशाल वार्ताराशी मांथी तेमने पुताना बाविश्वन घड़। रचना रिती नी अनेक वीधता कहो के विविधता मां थी तेव पसार थया। सुरेश जोशी पूर्वे नी परंपरागत वार्ता और सुरेश जोशी ना सम्मेनी आधुनिक वार्ता। आ बन्ने थी सम्रुद्ध धहेलू चीत एक पूतानी दिशा पकड़ेशे। अने दिशा एविशे के नथी परंपरागत वार्तानों प्रभाव के नथी आधुनिक वार्तानों प्रभाव। निजी सत्व थी पोते पोताना वार्ता स्वरुपने घड़ेशे। वार्ता कोई नवा स्वरुपे मलेशे। वार्तानों स्वरुपने शिस्तमा रहिने स्वरुपने क्षमतानों क्यास काडती वार्ता हो आपने अनु आधुनिक समयमा मलीशे। अने एक क्यास काड़ना रा अनु आधुनिक समयना घड़ा सर्चकों चाहे। कोई साधारन विद्यार्थीने पन पूछिया आपने गुजराती सहित्याना के गुजराती वार्तानी लाक्षनिकत आव जणाओ तो ये विशैवस्त्तु रचनारीती पात्रनिर्मान शिर्षक उद्देश वातावरन आवा बधा लक्षनों जणाओशे। हिमांसि वेने वार्ता सुष्टिमाथ आपने ये अवा बधाज लक्षनों में गणाएवा ये वा बधात्य लक्षनों में पामीशेक्टिय वुन अथि बनवानू येम तो आधुनिक वार्तामाँ पने प्रयोक्शिल वार्ता मां के तमाम लक्षन आपनày किस्वर जादु सुरेश जोशिनी वारता माती ना मले सवाल एच छे के ना मलवा जोई या लक्षणों शिद्ध नोथी करवाना वारता सिद्ध करवाने जै कुरूती सिद्ध थवी जोई ये आवी स्वरूप विशयक सबान ता परंपरा ने प्रयोग बनने थी सम्रुद्ध थएला वार्ताकार इमान सिद्ध पासे जीवन अनुभवनी बहु जुदी मूडी छे जे गुजराती सर्जोको पासे बहु उची जवा आमाला चे यहमने अनुभवने आकार आपूँ तो सम्विदन विश्वने खोलू नेन्यमाटे माध्यम बल्यूध वार्तास्वरूप शब्द मात्रा हास वगो नोह थो मात्र मो वगो नोह थो शब्द रुदै हगो नोए रुदै जबर हातु आजे पड़ इमान सिबेन लखे चे जह मानवियनी अभ्यासु द्रष्टी चो तरफ परती नजर जीनु कात्वानों स्वभाव सवती मोटो मनुष्य तरीके नी जागृत सभांता समिदन्चिन सक्रियता ये नशब्दमा मुकवानी अंदर नी गरज ये जरूरियात बनी जाए अभिव्यक्त थवुए अने ये पीड़ा विमोचन पामें त्यारे वारता प्रक्ट है तो इमानशी बेन पासे मुडी कही जीवन अनुबहु नी मुडी जीवन अनुबहु नो प्रथम तबक्को तो शिक्षण नो होई जीवन ना प्रथम बेहडिदाई का बनवामा गया होई हाँ विश्वसाहित् श cook आभ्यास विश नाईपॉल नॉबहल प्राइस विणर सर्ज्वसाइज़ण विद्याधर सनाईपॉल भारतिय अ मुड्न सर्जज़ण आभ्यास विद्यादति निए किमात्र भाषा गुजरातिनों साहित्या अने तेमा तुकी वारताना विश्वसाहित्यना अभियासु एवा इमान्चिवेन सर्जन ख्षेत्रे सक्रिय थाएचे मात्रु भाशामा। अवे जुदा पड़वानी बाते हती के पहला तो जीवन अनुभव शिक्षण विशेक अनुभव नो विजो तबक्को हतो विद्यार्थी जीवन बादनो अध्याविका तरिके ना चीवननो। हाँ भणाईवू वर्षो शुदी। ते छता वहला निवरुति लिदियें पचास मा वर्ष है। यहनु कारण अतो। यहमने पोतानी आसपास ना विश्वमा शोशितों ने पीडितों ने और सहाई बालकों ने जोया। रेड लाइट एरिया मा धंधो करती महिलाओ ना बालकों ने बहुत नजीक थी जोया। आबदू जोईने आमना भाव जगत मा एक सतत मथा मन चाली। कशुक करवानी मथा मा। अनि एटलेज नौकरी नी सलामती आर्थिक सद्धरतानी पिलू सुरक्षा कवच। ये बधा मा थी वेलासर मुक्त था याने पोतानों मार्क पसंद करें। कि मारी एक जुदू काम करवो छे। अनि ए जुदू काम पन पिलू सेवा करवाना बहु मोटा दजा फरकाववाना अभिगमती नहीं। सूरत ना रेलवेय प्लैटफॉर्म पर रखडता बालकों ने भेगा करवा। अनि पछी बहा सारी वात कहवी। प्लैटफॉर्म नंबर चार सूरत नू प्रवूर्ति केंद्र बने। अनि इमांसी बेन पची प्लैटफॉर्म नंबर चार नामनू पुस्तक पन आपेज। आनू भवने मुकी आए पोछे शब्दमा। ना नकुन बहु सरस पुस्तक छे। कोई पन एंजियो कि सेवा भावी संस्था है। सेवा ना अहंकारने खंखेरी ने काम करवू हुए तो प्लैटफॉम नंबर चार वांच पुस्त पड़ाय। आ बदू अनुभव जगत हतु एने शब्दना रूप मां मुकवू। कारण के लोक सुधी गया। लोक सुधी सिमीत ना रहा। लोको सुधी गया। अने लोको एटले छेवाडाना लोको। चुपडपट्टी मा रहता लोको। आप दूज एमनी चेतना मा एक जुदा स्वरूपे वमलातु हतु हतु। अने वारता मायव। अंत्राल वारता संगर प्रगट था। मनिला अपटेले गणी मेदी त्रण वारता संगर उजी आरे प्रगट था। तिया आरे अमुक अमुक वारताओ पस्संद करीन है। ये मां थियाली थी चे वारताओ। ये वारता जगे जुदू वारता जगेचे। पड़ाम करवामा हुँज ये पेली लक्षणोंनी वात करू छुए के वुचे। गणी वारताओ एवी छे। सवथी पेलो गुण। वारताओनों सवथी पेलो गुण। जो हुए तो लागव। टूकी वारताओने परमर्थमा येना लागव॥ी विमांची बेन पायमें आचे। ये मनी बहु मोटी सित्ती चे। वारताओने येमने खरेखर टूकी जिराखी चे। आपने वढ़ी पाच्चे। दीर्गनवलिकानों स्वरूप पन छे। लांभी टूकी वारता है। ये एनी निते पोतानों स्वरूप सित्ति करे छे। आपणों वात एचे। आपनी वात के इमांची बेने परमर्थमा टूकी वारता लगव॥ी बेन पासे ती। एक मेठगे माँचे शयां की वारता मलाई जा भुषा अट्ता chili Пावख ने क्ते अर्दिवारता आजी माँचे कल सैंदी काल वारता पूरी ख्रे है वारता मा खेज्लाई यहां समयदन साथे ईने तालो मले उन Jong-old को कांपड़े निस्मत पूरुवक आपना आसपास ना विश्वमा आपड़ी नजर सामे रोज पड़ता पात्रो आपड़ी नजर समक्षी रोज आउती दुनिया आपने वारता मा आवे त्यारे आपने था आतो आपने रोज जोता था मेंट यमुर्ण मा ठीवी जिवासमे यहाराध ता नू दुर्व वाक्य不會 रिशे यह जाहां जहां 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 सोच वहां वहां शौचा लई बारणू वारता मां शौचा लई नी अभाव एनी समस्या केंद्र मांच है तो एक नागरीक तरीके आपने जानियां चीए के ग्राम विस्तारों मां साइच शौचा लई नव हो आना कारणे किटली मुश्किली होच्छे आपने सव जानियां चीए आपने गुजराती भाषा साथे नवे सर्थी इमांची बेन मुकाबलो करावे चे परिचे करावे चे बारणू वारता नी नाईक आचे सवली जूपण पट्टी मारे चे अगे जूओ शौचा लई ना होई त्यारे सवथी वदू तकलिप कोने पड़े महिला होने प्रथम तब क्या अपनेम लगे हाँ यू ने महिला होने ने पन इमांची बेनने खबर चे क्वधारे तकलिप कोने पड़े जे अमनाज उगी ने आपड़े जेने कही हैं जूपण पट्टी नी टे ने जर एवी सवली असंख्य जूपड़ामा रेता पुष्कळ मानसों नी वच्चे जेवा तेवा आजो नगर विस्तार नी जूपण पट्टी मां जमचाली सिस्टम ना मकानो होई एना थी पन बदत्वर आलत्मा बदत लईने जवू पडे तियारे ज्यां बयास्वानु छे जुपडपटिमा आवेला शवचालेईमा बारणु अंदर थी बंद थाई शके एवी कोई अवी परिष्थितिमा तेर वरस्के चवद वरस्के नाई का बनेतियासुति जवानु टालेईचे रोज यहनी मा वटती होएचे पेटनो दुखा हो थाई शरीर बगडे जियावाएचे अब बहुत जुदिरीद वारतामा आवेचे प्रश्न येवो छे और वाई वस्तू थी परिचित गना वारता कारोंु छे गना सर्जकों चे परंतु ये वस्तू वारतामा आवे तियारे आ बेत्रण दिवस्तु थी पोतानी कुद्रती हाजतने रोकी राखनारी सवली मेलो आवे त्यारे मेलामा बेनपणियों साथे जाए छे एन साच्वीन लेज जो युँ मा के छे मेलामा विखूटी बड़े छे एक बाईना आथमा आवे छे यह बाई यहने लही जाएचे थोड़ी वार घर जता आविये कईना माउसी जानी तू एक करेक्टर होएचे दरेक फिल्मों माने आवे यहां प्रचलीत यहां विश्य वस्तु ने जो माउजद के विरीत आपेचा वारता का यहां वारतानी सवतिमोटी सफ़ता आज शवली कोई ने तिया काम करता करता के टीवी मा फिल्मों मा जे प्रकार ना बंगलाओ मा फिल्मों मा आवता बंगला मा जो यहला टॉइलेट ना कारण है एना मनमा तो है के एना एक स्वपन विश्व होई चे श्रुष्टी जेवुचे टॉइलेट पोते के गुलाबी आरस और यहां आपने जवानू होई जे एनी कल्बना बारनी बात हती यह जिग्या है पेली महिला जिया रहे एना लई जाए एक थोड़ी देर जाके आते हैं तियां पची इशारा थी कहे चे नेने के हाँ जा तू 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 जही आओ अन सवली जाए जे तो फिल्मों मा ज आपने बद्रभाशाम वाश्रूम कईये ची यह यह बात हरूम मा सवली प्रवेश्ये ची त्यारे जाने एक स्वपन साकार थतू हाश अविजिग्या है जल्दी पताविदू बेदी वस सांती एवी एक भूमिक आये जती सवली अने पची कायम माटे वसाई जेतू बारनो येना जीवननी तमाम संभावनाव हवे बाहर निकलवानी समाप्त थे जवानी चे एवो संकेत करतो वारतानों अंत सवली बातरूम मा गई और बारनों वसाई गई तेनी पाशल चपो चप यहम करीने वारताकार वारतानों मुकी दे जा अने सवली ना अंधकार में प्रश्णे चे के सवली घनाय जुए होई चे शवली वारता मा आवे चे तो अकभंद वारतानी नाईका नगर जीवननी चे परणीने सास्रे सुखी थे थाई चे एने मन थाई चे के पीर जवुँचे अगाव पीर आवी गी होई चे पन आवक्त तेने नक्की करीली तो यह कन्या विदाईनी ख्राण के भी होई मा बाप दुरुचके दुरुचके रड़ता होई ना भाईबेनों होई के मोटा होई वडगी वडगी ने लोको विदायापता होई जे घरना आंगने तो उलसी क्याराने रोज मावजत करी होई गर्बानी पहली ठेस जे ट्यारे वातावरन के ओ होई कभी अनील-चोषएी कहें चाले के सरयलो शापो गर्णु फड़्यो लिने चाले लले गर्णु फड़्यू ले अचाले निले करना फड़्या चाले विदाय थने तो थने ली पत करींगा परिष्ठिति बप alltid yay घरना घरना भली आने उःता हो बदू अकबंत से अपेक्षा चा बदू बदलाईू चे वास्तविक्ता चे बदलाईू सू होए बाई परनी गयो होए भाभी आवया होए पो ते हवे ननंदना रोल मा होए आखी बदलाईली भूमिका मा पपानी चा के काफी पीवानी टेव बदलाई गयो होए खाननू सालाना डब्बानी जग्याओ बदलाई गयो होए दरेक वस्तु पर भाभी ना व्यक्तित्वनी एक छाप अंकित थेगे होए सत्तानू परिवर्तन थेगो होए यहने ख्याल न देके सुक्ष्म पने एना विशेनी भावनाओनू पन परिवर्तन थेगो होए कशुक काम पोताना आथे बेर ओटली वनीन पपान खबडागी चे तो कदाज को एम पन के घजी समय नत्थ बैसन तमे थोड़ा दीवस रोकाओ तमने नहीं खबर पड़े रेवादो आउ पोताना जगरमा कोई केहे अ बदुज बहु स्वाभावी क्रमा होए पन सतत गणी अपेक्ष आवेली नाही काना मनमा अ दरेक वस्तु एक जुदो अजंपो विस्तारती होई अने घणु बदु रोकावानू नक्की करीने आवेली नाही का ये त्रणेक दीवसें विचारिक बस अवे हुँं मारी सासरीम पाची चतिरो इतले व्यवार जगत मां जेने आपने बहुत जडब थी हडसे ली देईये चिये अनुभविये चिये पन पामता न थी एवा सम्वेदेनों अने एनी सुक्ष्मताओं मां अकमंद वारता माले गयाए चा लेखिका एवी एक मुठीमा वारता चे मुठीमा वारता नि नाही का णलाम भूव सरस्षे घिरजु अब जुपड पट्टी नी बारता चे अनुद आप시면 पोलिस वाडाना डब्बाओ जतारे पची वर पाच्व आवे तो सारू अने पेलो आवी जाएचे माथा भारे गणा तो गिर्जुनो वर पोलिस नो मार खाएचे अपमानित थाएचे चुपरपटिना बेरा चुकराओ निसामे आवो डाला मत्थो जुरावर मानस नी सहाई थाई न मार खाएचे यहम कही शकाएगे पोलिस निसामे नबलो धनी पूरुवार थाएचे गिर्जु आखे घटना करम निसाक्षी चे अने पूलिस जती रहे चे मारी ना करने कि पिलानी मत्रावर्टी मेली चे यह ने मारी ने गया पचे जुपडबटी मां दादो गणातो नायक चा पिवा अमाटी गीर जुनके शक चा बनाये जल्दी अवे दादागिरी करवानों ट्राइम आएवो समय आएवो कोनी पर करवानी पत्नी पर त्याँ पिलू केवत याद आवे नबलो धनी पत्नी पर शूरों चा बनाववा माटे चाना डबला मां आथ नाखे जित्यारे कथई पावडर नी भुराश जे चे भुकी नी ये आथ ने चोंटी जाई आंगडी ना टीर्वे चानती पिलू गुस्से थाई जे आथ उपाड़े जे काल जाड़ थेली गिर्जुए नो आथ हटका विद्ये जे गिर्जुए धायु होत तो येना वर ने पहुंची गई होत इतली बढ़ू की जे अब अधी वस्तुनू वरणान बहु शरस करे जे आखी परिश्तिती न अने गिर्जु दार्यु होत तो हवा मा तोड़ा एला एना अधर्थ एला हाथ ने जे रिते पकड़ी राके जे तादुरुष्यत आए जे पाची हाथ तो पाड़ती जाने डरीगी होत ये वो ड्होंग करी ने हमना ले आउश्य चायम करी ने गभरु नारी नी जेम बढ़ु किस्त्री पोता ना पती नी आबरु मुठिमा साच्विले जे पोलीस है तो पोलीस है तो पोते आधु पाड़ी बेश चे तो जुपड़पटी मा एने जिवा जिवु नहीरे और बधा एने पाचा बोल शे के बेराना हतनो मार खादौ तो पती नी आबरु ने पोता नी मुठिमा साच्विने अल्बत एज मुठिमा बेपईसा दबाविने चानी पोकी लिवा गई जे पन आपड़े तिया नारी वाद नो जे घौंखाट चे वो घौंखाट कर्या वगर नारी नी अस्मिता गिर्जुना पात्रमा सिद्ध थाए एले पेलू फेमिनिजम नो प्रचार ने पड़ एक नारी तरीखे नारी नी महत्ता मारवानी शक्ती चता मारखावानी तैयारी बतावती ओ ए रीते नम्रता थी वरत्तती एक बढू किस्त्री तरीखे आपने गीर्जु मुठिमा वार्ता मा माला है यह मनी एवी प्रचलीत वारता से जागीर बद्रवर्क ना लोको जाने आखी दुनिया ने पोतानी जागीर समझे छा एवो एक भाव एमा थी प्रगट था होज़़ एलिट क्लास एक तरब छे बिजी तरब छे वड़ानो समाच चे वारता मां बंगला नी गैलेरी मा आराम खुर्षी नाखी ने चाके कॉफी पीवा नी टेव हो एवी सन्नारी जुए छे तो पूताना घर नी सामे आवेला मैदान मा काला सिस्सम ना पग हो एवा मानसो एटले मजुरोन एक मोड टू टोडो मैदान मा पथर है गई हुचै क्याक थी काम करवा आवी चडेला मजुरोनू कि अनुचीत चक्रावे चड़ी जाए आटला बदा लोकों रोज रह से केटलो समय रहवा ना आसे अहीं बदी दिन चरिया पता उसे अहीं एमनू रांध से इट पत्थर ना चुलाओ अहीं कर से दुमाड अहीं कर से आ लोकों ने रोज जोवा ना उठी ने पिलो सुरियो आखी मानसिक्ता जागीर वारता मां प्रत्यक्ष करीजे इवी जानिती वारता जे टाइचल वारता जे शिर्षक वारता अंधारी गलीमा सपिट्टपका जे इमनू वारता संगरपन जे एक विद्वा जीवन पर वारता जे वारता मां शर्वत्र विद्वा जीवन नी शुषकता अने मात्र वस्त्रोडीच सफेदीने निरंतर्श वहती शुषक सादगी भावकना चित्तकोष मां पूरेपुरी जगाडवामां इवा जैमनी जानीती वारताचे इतरा है अवे पोते इतर जन थही गई छे एवी नाय का फोताना प्रिये जन जेणा लगन थही गया हो केवा पोता ना मित्रक्राना कोई प्रशंग मा जावानुँ ज़या अनुथ प्रे इतरजन हो जहाँ परीय pigs अधरवन तरीके केवस अनुभव करें जाए हिनी वार्ता आशांig थिये टर्मा आतंक मचावता तोफानी टोडानी वारता बन इमान शिबेने लखेजा जोपडबटी मा काम करता बालको ने महिलाओने इमान शिबेने जोया जा इतले गुजराती साहित्यमा बिजासर्चको ये पनी जेमके सुंद्र में तो बहु बेला माजा बेलानू मृत्य आमनी वारता लखी छे दलीत वारता शुरुष्टी मा तो आ मबलक छे आब दो इमान शिबेन पास जे आ शुरुष्टी जुदी भूमिकाती आवा छे तेमा प्रचार नो कोंगाट न थी सम्विदन छे भावक वारता पाम्यानू आस्वसन मिलवे छे अने भावक एक जु एमनी एक सुत्री सुप्रांत वारताओं मा एक व्याख्यान मा बधी वारताओं विशे बात करवानों उपक्रम न होई स्वाभाविक छे आप वात एटले चे विशे वस्तुनू वैविद्या छे सामाजिक निस्वत्नों परीचाई छे वारताओं विशे नी प्रगट्ट सभान्ता अन्य ते छता कड़ा ने दोखो न दीदेव येवी वारताओं नी सूज आपने सम्य करेते पामिशक्तिया चे अन्य येटले है आपना समय मा अन्य जुदा सर्चक्तरीकिया एमांसी बेन प्रत्रिस्टिक था आज़ाया चे येमनी चुडेलनों वासो पन इतली जानिती वारताओं अन्य जुदोज प्रश्न लिए आव्या चे वारताओं नायक्नों नाम मन्य नाम्य मानस्नू बृत्य विभीशिका वारताओं रिभ मनमा एने एक भय ग्रंथी डेवलप थे गई चे एकली विक्सिक गई चे के घरे पग मुकिस अने जगडो था शे का तो गामड़ी थी बापानों पत्रा आये वो शे पैसा मुकलवानी वा था शे तो कशुज हू नहीं बूलुए पेला पत्नी बूलुवानू चालू गरिगे अने शेले एनेम थाऊ चे गवामा थी मुक्त थाऊ चे तो मुक्तिनो मार्क कई हो हुए पहलो शूटा चेडा विजो आप गात अने जिटलो रिलेक्स थीने आप गात तरफ बड़े चे एक शाण बहु सरस्री ते लेखिकाय मुकी आपी चे आम अनु आधुनिक युगना अत्यंत सफल जुदा पड़ता सामाजिक निस्बद्धरावता लागव गुणने वरेला विशेनु वेविद्य जेमनी पासे चे तेवा चेवडाना मानसुनी वार्ता ओलेईने आवता वार्ताकार तरीके हिमांशिबेन गुजराती साहित्यमा नोखु स्थान तरावे चे अने गुजराती वार्ता साहित्यमा सर्वता आदर्णियां और सर्वता उल्लिखनिया रैशे इवा इक अभिवादन शब्दों साथे मारी वातने वीरामा पुझे नमस्कार स्वाध्याय यह पर्यमंत पहां पहां स्वाध्याय टीवी का थे अरे वार्ता सर्वता प्रेशन शब्दों साहित्यमा स्वाध्या टीवी